जी, आप मेरे को 2-4 दिन का टाइम देजिए, मैं आपको जैसे ही मेरे पास कुछ आते हैं, मैं आपको इंफॉर्म करता हूँ, जी, ओके, ओके, तैंक ये, मैडम, आज को काफी प्वेरेज आ रही है, प्लॉट से रिगारिंग, मुश्की केस्टमर ये चारेंगे, उनको 30-40 की रोल पे मिल जाए, और M.D.D.D. अप्रूब हो ये फिर R3 हो, तो ऐसे कुछ ऑप्शन है हमारे पास? जी, है हमारे पास, जो R3 और M.D.D.D. अप्रूब है, 30-40 की रोल पे हैं, तो ये कौन ची टोकेशन में देखने हो मिलेंगे? ये हमें कनाल रोल, राजपूर, शाहज अप्रूब हो ये तो आज हम अपनी वीवर्स को कुछ एक, दो अप्शन दिखा सकते हैं? जी, बुकूर, चल्ब हो, चल्ब हो, चल्ब हो, मैडम तो फिर अभी हम का से स्टार्ट करेंगे प्लॉट देगे? अभी हम प्लॉट देखना स्टार्ट करेंगे नागल हैट से, व तो पडूबी जी, ये है वो प्लॉट जिसका फ्रेंट है 40 फिट और डेप्थ है 80 फिट और ये है 25 फिट की रोड और इसकी फेसिंग है 39 जो की बिलकूल नियरबाइ है सेंटनी स्कूल के, जहां से आपको मिलता है प्रकृति का कितना सुंदर नजारा देखे प्रूबी ज मैडम जैसा कि मैं देख पा रहा हूं इस फ्लॉट के अप्रोच भी काफी अच्छी होगी, क्योंकि ये पीछे हमारा सर्जदारा रोड दिख रहा है, यहां से भी आ सकते हैं और जहां से भी हमारा राजपूरोडा कहना रोड से तो इसकी कनेक्टिविटी कह तीन जगे से ह जी बडूनी जी बिलकुल इसकी कनेक्टिविटी तीनो जगे से और अध्यासा कि आप देख रहे हैं यह लैंड बिलकुल टेबल टॉप है, जो भी यहां पर अपना घर बनाएगा, एक हाइट के जाके उसको प्रकृति का पूरा नजारा मिलेगा, तो मैडम कुछ और ऑप तो बडूनी जी जाता कि माने आपको बताया था, यह है वो बारहों सु बच का प्लॉट, जिसमें हमने 6 प्लॉट का थे हैं, इसमें एक रोड फ्रंट में बिलती है, एक रोड फ्रंट में मिलती है, तो इसकी कनेक्टिविटी दोनों तरफ से होगी, इधर से भी होगी, त बैक साइड से भी तीस प्लॉट की रहेगी, जिसमें आज की डेट में पच्पन से साथ हजार रुपे गच के साब से रेट जिल गए, जो भी हम प्लॉट पीछे देख के आए, उसका नाई तो आपने प्लॉट बताया और नाई उसका साइज बताया प्लॉट का, जी अपने डिस्क्रिप्शन में, जी जैसे कि आप पनाश वैली देख रहें, इसके पीछे ही आपको पहाड़िया देख रहें, कित्मा सुंदर व्यू आ रहा है यहां से, यह एक टेबल टोप लैंड है, यह आपको सामने दिख रहा है राजपूर, मैं अभी तक आपको आर्थ्री प्लॉट जिखाए, इसी लोकेशन पे मेरे पास एक M.D.D. अप्रूट प्लॉट है, जो दोसो गच का है, 30-22 का, वो भी मैं आपको लिखा देती हूँ, चलिए, सर, यह है वो दोसो गच का M.D.D. अप्रूट प्लॉट जिसकी डैमेंशन है 30-22 का, इसकी एक वीडियो संजीव सर पहले भी डाल चुके है, उस टाइम पे हमारे पास 6 प्लॉट थे, लेकिन अब हमारे पास केवल इसमें 2 ही प्लॉट बचे हुए है, तो मैं, अब हम और क् दो प्लॉट्स, तो चले, जिब लिए चले, जिब लिए चले, अब मैं आपको लेके आ गई हूँ, M.D.D. अप्रूट को लोटी में, इसमें हमारे पास यह प्लॉट है, जिसका प्रंट है 30 पूट और इसकी डैप्थ है, 91 फूट जो कि उस बॉल तक है, यह M.D.D. अप्र प्लॉट है, 30 पूट इसकी व्लॉटी में अपको लिए चले, मैं इसे भी आपको लिखा लेके हूँ, तो सर्च जैसा कि मैंने आपको बताया था, यहां पी मेरे पास एक और प्लॉट है, यह है वोग प्लॉट जिसकी डामेंशन है 30 गाई, इक्या सिंग, यह है आपका पा प्लॉट के सामने ही, जैसा कि आप देख सकते हैं, यहां पहले से ही पहुत अच्छे अच्छे गौर बने हुए है, यह लोकेशन हमारी कनाल रोड और राजपूर रोड से बहुत ही पास पड़ती है, तो मैड़ा हम कुछ और देखने जाएंगे इसके बाद, जैसा कि बनी जल्दी जल्दी मैं आपको एक और सोसाइल्टी दिखा देती है, MDDA अफूर, जिसमें मेरे पास एक और पार्क पेसिंग प्लॉट है, जो की MDDA अफूर शेहर गरा रोड और किलान रोड के, जो की रोड है, 40 कुप्ली, और पार्क पेसिंग जेप्लॉट है, बैस्ट फेस कि इसमें अच्छी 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 अधर बने होई है इसमें वाँ मैडम हाँ तो आपने कमाली कर गिया आज आज आपने हमारे वीवर्स प्लेक आपिसारी प्रॉपर्टी दिखा दिए जी मडूनीची ऐसी कई प्रॉपर्टीज और है मेरे पास जो तो आज संसाट हो गय अच्छी मैं आपको प्रॉपर्टी दिखाई है वो यह शहर के बिल्कुली नियर बाई है स्कूल, स्कॉल, स्कॉलर्स ओं, DPS, RN, स्कूल नियर बाई है कॉलेजिस की बात करें सिभधार्दालो कॉलेज, GRD, DIT, IMS नियर बाई है मेडिकल फैसलिटीज की बात करें मैक्स होस अगर आपको कहीं जाना है तो रेल्वेश स्टेशन मत बीस मिनट में आप पहुंच सकते हैं, IFVT आप 30 मिनट में पहुंच सकते हैं, एरपोर्ट 45 मिनट के ड्राइब पे हैं, दोस्तों आशा करता हूं आपको आज का हमारे वीडियो काफी पसंद आएगा, हमारे चैनल प् स्काइब कीजिए, आपकी अपनी दोस लोहिनी मंदारी और गौरा पे दोगी, नमस्ता